So hey guys welcome back to my YouTube videos it's me Amit and I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करने हैं न्यूली लॉन्च FZX के Service cost के बारे में, जिसके बारे में मैं बात करूंगा उसकी फ्री सर्विसेज से रिलेटेड, कितनी फ्री सर्विसेज होती है, कितने इंटरवल पे होती है और इनका कॉस्ट कितना आ जाता है। साथ में हमारी Paid Service के इंटरवल और उसके कॉस्ट के बारे में बात करेंगे। इसी के after market parts की कॉस्टिंग क्या होती है और Availability कैसे होगी या हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी, इसके बारे में भी बात करेंगे और उसकी प्राइजेस के बारे में भी बात करेंगे। साथ में लास्ट में जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से आपका maintenance cost कितना आ जाएगा और इसी के सेगमेंट की दूसरी गाड़ियों के कंपैरिजन में ये कितना हमको सस्ता पड़ेगा या फिर कितना महंगा पड़ेगा, इस बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप इस गाड़ी को परचेस करने का प्लान देख कर रहे हैं तो ये video बहुत सही है, ताकि आपको खरीदने के बाद और कितना खर्चा करना पड़ेगा ये समझने में बहुत आसानी होगी और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव video होने वाला है ये दोस्तों। तो दोस्तों video शुरू करते हैं हमारे सबसे पहले पॉइंट के साथ, जो कि रहेगा इसका इंजन रिलेटेड। तो दोस्तों इसका जो इंजन है वो सीधे सीधे FZ से बोरो किया है, यानी कि इसका जो Engine Oil कैपेसिटी आ जाएगी वो आपको 1000 ml की आ जाएगी। यामाहा यूज़ करती है यामाहा लूप का सेमी सिंथेटिक Oil, जिसकी कॉस्टिंग आ जाती है आपको 390 रुपीज़ की और इसका ग्रेड होता है टेन डब्ल्यू फोर्टी ग्रेड का। तो दोस्तों इसी के साथ आ जाता है इसके अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसके अंदर Oil Filter. तो दोस्तों जब भी हम इसके अंदर Oil चेंज कराएंगे तो हमको Oil Filter भी चेंज कराना पड़ेगा, जिसकी कॉस्टिंग आ जाएगी आपको 48 रुपीज़ की। इसी के साथ दोस्तों मैं आता हूं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका important point, chain maintenance, chain clean and lube कराना। तो दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आता है आपका ओपन चेन सिस्टम, जिसको आपको क्लीन एंड लूब कराना पड़ता है हर 800 टू 1000 किलोमीटर्स में, जिसकी कॉस्टिंग अगर आप यामाहा लूप यामाहा से ही कराएंगे तो आपको 200 रुपीज़ की पड़ेगी। दोस्तों इस गाड़ी का Chain maintenance ज़्यादा रहेगा क्योंकि ये ओपन चेन सिस्टम है, तो इसलिए डर्ट भी जल्दी पकड़ेगी और ड्राई भी जल्दी होगी, तो आपको Chain maintenance के ऊपर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। इसी के साथ दोस्तों मैं आता हूँ इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फ्री सर्विसेज कितनी मिलेंगी हमको, first service schedule कितना है, मैनुअल में कितना आएगा अपना। तो दोस्तों टोटल हमको इस गाड़ी के साथ 5 फ्री सर्विसेज मिलती हैं। जो पहली सर्विस आती है दोस्तों वो आती है 1000 किलोमीटर्स या 1 मंथ में। सेकंड सर्विस आती है आपकी 4000 किलोमीटर्स या 4 मंथ्स में। Third free service आती है आपकी 7000 किलोमीटर्स या 7 मंथ्स में। साथ में आपकी Fourth Free service आती है दोस्तों 10,000 किलोमीटर्स या 10 मंथ। और फिफ्थ सर्विस जो कि लास्ट फ्री सर्विस रहेगी आपकी 13,000 किलोमीटर्स या फिर 13 मंथ्स के अंदर। तो दोस्तों ये हो गई हमारी फ्री सर्विसेज में। अब दोस्तों इसके अंदर जो आपके फ्री सर्विसेज का चार्ज लगेगा वो कितना लगेगा वो समझेंगे। तो मैंने यामाहा से बात की है, जो भी हमारा मेंटेनेंस FZ के साथ लगेगा सेम शेड्यूल पे पार्ट्स चेंज होंगे Yamaha fzx में भी। तो दोस्तों जो आपका पहला सर्विस का कॉस्ट आएगा वो आ जाएगा आपको सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी एट रुपीज़ का, जिसके अंदर आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज हो जाएगा, साथ में चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग हो जाएगी। सेकंड फ्री सर्विस में दोस्तों आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज होगा, चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग हो जाएगी, जिसकी Service cost आपको अगेन सिक्स हंड्रेड थर्टी एट रुपीज़ की पड़ेगी। दोस्तों जो Third Free service है आपकी, उसके अंदर आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज हो जाएगा, चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग हो जाएगी, साथ में आपके रियर ब्रेक पैड्स एंड हो जाएंगे तो आपको वो चेंज कराने रहेंगे, और फ्यूल इंजेक्शन क्लीन होगा आपका, जिसकी कॉस्टिंग आपको पड़ेगी एटीन हंड्रेड एंड फोर्टी एट रुपीज़ की। दोस्तों जो फोर्थ सर्विस है इसके अंदर आपका अगेन Oil, Oil Filter और साथ में आपका चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग होगी, फ्रंट ब्रेक पैड्स भी आपके चेंज होंगे, Spark plug भी एंड हो जाएगा तो आपको Spark plug भी चेंज कराना है मैनुअल के हिसाब से, साथ में इसका शॉकअप की Oil का टॉपअप भी कराएगी कंपनी, जिसकी कॉस्टिंग आएगी आपको फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी सेवन रुपीज़ का। दोस्तों जो फिफ्थ है हमारी सर्विस, जो लास्ट सर्विस है, उसके अंदर आपका Oil चेंज होगा दोस्तों, oil filter, chain clean and lubing हो जाएगी, अगेन आपका फ्यूल इंजेक्शन को क्लीन करेंगे ये, साथ में आपके रियर ब्रेक पैड्स भी चेंज हो जाएंगे, और इसकी टोटल कॉस्टिंग आपको पड़ेगी वो है एटीन हंड्रेड एंड फोर्टी एट रुपीज़ की। तो दोस्तों ये जो टोटल फ्री सर्विसेज का चार्ज है वो पड़ेगा आपको six thousand five hundred and twenty nine rupees का, और इसके अंदर आपकी सारी की सारी फ्री सर्विसेज कंप्लीट हो जाएंगी, यानी कि थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर तक आपको कुछ भी फ्री सर्विस के अंदर इसके अलावा चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन केस आपका एक्सीडेंट या फिर कुछ भी मिसहैपनिंग नहीं होता है तो। तो दोस्तों आ जाता हूँ इसके अगले पॉइंट के ऊपर जो कि रहेगा इसका Paid Service का। तो दोस्तों Paid Service आपको हर थ्री थाउजेंड किलोमीटर्स या फिर थ्री मंथ्स में करानी रहेगी। इसके अंदर आपका लेबर चार्जेस ये लेंगे five hundred and thirty one rupees including GST, और बाकी जो भी आप दोस्तों पार्ट्स चेंज कराएंगे सच एज आपका Oil हो गया, Oil Filter हो गया, चेन क्लीन लूब हो गया, या कुछ भी एक्स्ट्रा आप पार्ट्स डलवाएंगे उसका कॉस्टिंग एक्स्ट्रा लगेगा आपको दोस्तों। दोस्तों इसी के साथ मैं आता हूँ इसके अगले पार्ट के ऊपर जो कि रहेगा इसके after market parts की Availability. तो दोस्तों गाड़ी अभी अभी लॉन्च हुई है, इसी के लिए मैंने रिसर्च की है मार्केट के अंदर, काफ़ी सारे लोकल शॉपकीपर्स से बात की है। तो अभी उनके पार्ट्स आने में ज़्यादा से ज़्यादा एक मंथ होगा, but maximumly regularly running spares जो रहेंगे आपके वो इजीली अवेलेबल हो जाएंगे आपको, और मैक्सिमम आपके FZ के ही पार्ट्स यूज़ होते हैं, एक दो पार्ट्स के चेंज के अलावा आपके रेगुलरली रनिंग में FZ के पार्ट ही यूज़ हो जाएंगे। तो आपको after market parts की Availability दोस्तों ईजीली हो जाएगी, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। दोस्तों इसी के साथ जो इसके रेगुलरली रनिंग स्पेयर्स हैं इनकी कॉस्ट समझ लेते हैं। तो दोस्तों FZ का जो Air Filter होता है वो अलग होगा इसके अंदर, और fzx का Air Filter अलग होगा। इसके अंदर Oil बेस्ड Air Filter होगा जिसकी कॉस्टिंग आ जाएगी आपको टू हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स रुपीज़ की।
Oil filter की कॉस्ट आ जाएगी दोस्तों फोर्टी एट रुपीज़ की, Oil की कॉस्ट आ जाएगी आपकी थ्री नाइन्टी रुपीज़ की। Fuel Filter यूज़ नहीं होता इस गाड़ी में तो आपको Fuel Filter चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है, जबकि एफ के अंदर आपको Fuel Filter चेंज कराने की ज़रूरत पड़ती है। बट एक अपग्रेड दिया है कंपनी ने जिसकी वजह से आपको Fuel Filter चेंज कराने की ज़रूरत या फिर क्लीन कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी के साथ मैं आता हूँ इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका Chain Sprocket. तो दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका जो Chain Sprocket की कॉस्ट आती है वो फिफ्टीन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ की आती है, जिसको अगर आप आफ्टर मार्केट खरीदेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ मिलेगा। अगर यामाहा से ही खरीदते हैं तो फिफ्टीन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ में आपको पड़ेगा विदाउट डिस्काउंट। साथ में इसके ड्रम रबर चेंज होगा, जिसकी कॉस्टिंग आ जाएगी दोस्तों आपको वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ की। इन सब का लेबर चार्ज जो लेगा मैकेनिक या फिर कंपनी वो रहेगी फोर हंड्रेड रुपीज़ की। तो ये आ गया आपका Chain Sprocket चेंज करने का खर्चा। इसी के साथ में जो आपका अगला पॉइंट है वो रहेगा इसका Spark plug. तो एक सौ पंद्रह रुपये का Spark plug आएगा और आपके जो फ्रंट ब्रेक पैड्स हैं वो आ जाएंगे आपको फोर हंड्रेड एंड ट्वेंटी एट रुपीज़ के, और रियर ब्रेक पैड दोस्तों आ जाएंगे आपको नाइन हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ के, जो कि थोड़े से एक्सपेंसिव साइड पे जाएंगे। तो दोस्तों इसी के साथ हमारे रेगुलरली रनिंग स्पेस खत्म हो जाते हैं और आ जाते हैं इस video के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से maintenance cost कितना आता है। तो दोस्तों इसका जो रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से maintenance cost आ जाता है वो आता है फिफ्टी पॉइंट डबल टू पैसा पर किलोमीटर का, जो कि इसी के सेगमेंट की दूसरी गाड़ियों के हिसाब से बीच में आता है, ना ज़्यादा एक्सपेंसिव जाता है ना ज़्यादा कम आता है। तो ये काफ़ी अच्छा Service cost है और आपको थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर तक की लेवरेज भी मिल रही है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं तो बिल्कुल ये आपको Service cost काफ़ी रीजनेबल पड़ रहा है। तो दोस्तों I hope ये आपको video अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो दोस्तों अगर अच्छा लगा है तो आप लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आप नोटिफाइड रहे इसी टाइप के अलग-अलग गाड़ियों के Service cost रिलेटेड और रिव्यूज़ रिलेटेड। दोस्तों I hope ये video आपको अच्छा लगा होगा। Till then bye bye, take care and ciao.